हेलो दोस्तों, मेरा नाम है संदीपन मौर्य। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel crazy knowledge में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सभी लोग एक वेरी वेरी आईएमपी क्वेश्चन के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि है उदारीकरण किसे कहते हैं। तो दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा वेरी वेरी यानी कि बहुत ही ज़्यादा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो आप सभी लोग जो है इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख लीजिए। मैं एकदम बेहतरीन तरीके से आप सभी को बताने वाला हूँ कि उदारीकरण किसे कहते हैं, क्या है उदारीकरण किसे कहते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप सभी लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और ज-, और आज के इस वीडियो के जो लाइक का एम है वो रखते हैं हंड्रेड। I hope कि आप सभी लोग करवा दोगे, तो हंड्रेड लाइक कर देना। जितने भी लोग वीडियो को देख रहे हैं तो तुरंत ही लाइक कर दीजिए। तो आइए जानते हैं कि उदारीकरण किसे कहते हैं। ये आप सभी के एग्जाम के लिए इम्पॉर्टेंट है। देखिए, उदारीकरण का अर्थ होता है किसी भी क्षेत्र में नियंत्रण और प्रतिबंधों को कम करना, कम करने या खत्म करने की कोशिश करना। देखिए, उदारीकरण अगर आप सभी के बोर्ड एग्जाम में आ जाए तो आप सभी को लिखना है कि उदारीकरण का अर्थ होता है किसी भी क्षेत्र में नियंत्रण और प्रतिबंधों को, अ, बंधों को कम करने या खत्म करने की कोशिश करना। फिर आगे लिखना है, सरकार द्वारा लगाए गए प्रत्यक्ष तथा भौतिक नियंत्रण से अर्थव्यवस्था को मुक्त करना ताकि सभी क्षेत्रों का समान विकास संभव हो। तो इसे क्या कहते हैं, उदारीकरण अभिक्रिया कहते हैं। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से आप सभी को अपने बोर्ड एग्जाम में लिखना है कि उदारीकरण कि-, किसे कहते हैं, या ऐसे भी पूछ सकता है कि उदारीकरण की परिभाषा क्या होती है, उदारीकरण की परिभाषा लिखिए या उदारीकरण की परिभाषा को समझाइए। तो ये बहुत ही ज़्यादा वेरी वेरी आईएमपी क्वेश्चन है। तो आप सभी लोग जो है इसको तैयार कर लीजिए एकदम बेहतरीन तरीके से। देखिए, इसमें है ही क्या, बहुत ही छोटी सी परिभाषा है। आप सभी लोग इसको बनाकर भी लिख सकते हैं, इसको थोड़ा हिंट से समझ लीजिए और एकदम बेहतरीन तरीके से लिख देना, आप सभी को बढ़िया नंबर मिलेगा। ये पाँच नंबर या तीन नंबर में पूछा जाता है। तो उदारीकरण का अर्थ होता है, इसी टाइप से आप सभी को लिखना है। उदारीकरण का अर्थ होता है किसी भी क्षेत्र में नियंत्रण और प्रतिबंधों को कम करने, करने या ख़त्म करने की कोशिश करना। सरकार द्वारा लगाए गए प्रत्यक्ष तथा भौतिक नियंत्रण से अर्थव्यवस्था, अर्थव्यवस्था को क्या करना, मुक्त करना, ताकि सभी क्षेत्रों का क्या हो सके, समान विकास संभव हो। तो इसी को क्या कहते हैं, उदारीकरण कहते हैं। तो I hope friends कि आप सभी का जो डाउट रहा होगा कि उदारीकरण किसे कहते हैं, ये खत्म हो गया होगा। तो मिलते हैं कोई और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, और आप सभी लोग जो है लाइक कर देना।